रात को सोते समय दो लौंग खाने से ऐसे जबरदस्त फायदे होंगे कि आपने सोचा भी नहीं होगा। सर्दियों में आज से ही इसका सेवन शुरू कर दें और फिर देखें उसके चमत्कार फायदे। एग्जैक्टली, आज आपको मैं बताने वाली हूँ लौंग के फायदों के बारे में। अगर आपको भी सर्दी जुकाम बहुत ज्यादा रहता है, एस्थमा की प्रॉब्लम है, डायबिटीज की प्रॉब्लम है, आपके मुहासे खत्म नहीं होते या आपका डाइजेशन बहुत ज्यादा वीक है, जोड़ों में दर्द, सर में दर्द, ये सारी प्रॉब्लम अगर आप फेस कर रहे हैं तो आज मेरा ये वीडियो आपकी सारी प्रॉब्लम्स को जड़ से खत्म करेगा। हम अपनी प्रॉब्लम को खत्म करने के लिए सीधा डॉक्टर के पास भागते हैं, जिसके लिए हमें बहुत पैसा खर्च करना पड़ता है और कुछ टाइम तक वो बीमारी ठीक रहती है, लेकिन उसके बाद वो दोबारा से हो जाती है। क्योंकि जब भी कोई हम मेडिसिन लेते हैं तो वो आपकी किसी भी बीमारी को दबाने का काम करती है, ना कि जड़ से खत्म करने का। लेकिन हमारी किचन हर बीमारी को दूर करने का एक बहुत बढ़िया खजाना है। तो चलिए उसी खजाने में से आज हम इस्तेमाल करने वाले हैं लौंग का। लौंग का इस्तेमाल आप लोग खाने का फ्लेवर बढ़ाने के लिए करते हैं, लेकिन आज मैं लौंग का इस्तेमाल करने वाली हूँ आपकी सारी बीमारियों को दूर भगाने के लिए। अगर आपके घर में छोटा बच्चा, बड़े बूढ़े या आप भी क्यों ना सर्दी खांसी से बार बार परेशान हो जाते हैं, मौसम बदलने का इफेक्ट सबसे पहले आप पर दिखता है, तो आज से ही आप लौंग का इस्तेमाल करना शुरू करें। लौंग में होते हैं anti bacterial, anti inflammatory, anti fungal, antioxidant और एंटीसेप्टिक गुण, जो आपको सर्दी जुकाम से राहत दिलाते हैं। और सर्दी जुकाम से आपको ऐसी राहत मिलेगी कि वो दोबारा आपको मौसम में परेशान नहीं करेगी। खांसी होने पर अगर आप दो से तीन लौंग के फूल को मुंह में रखकर अच्छे तरीके से चबाते हैं तो उसके रस धीरे धीरे हमारे गले में उतरने लगता है। ऐसा करने से लौंग के एंटीबैक्टीरियल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण हमारे गले में जाते हैं और हमें बहुत आराम देते हैं, जिससे कि आपका गला और आपकी खांसी मिनटों में दूर हो जाती है। सर्दी जुकाम से राहत पाने के लिए आप ब्लैक टी में लौंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्लैक टी बनाते समय उसमें बस एक दो लौंग डालें और फिर चाय को धीरे धीरे पिएं। उसकी गर्माहट आपके गले, नाक और छाती तक पहुंचेगी, जिससे आपको बहुत राहत मिलेगी। अगर आपको है डायबिटीज तो लौंग आपके लिए रामबाण औषधि का काम करेगा, क्योंकि ये हमारे ब्लड से शर्करा को कम करता है। इसमें होता है विटामिन के, जरूरी मिनरल्स, जिंक, कॉपर, मैग्नीशियम पाया जाता है। इसके अलावा इसमें होते हैं एंटीऑक्सीडेंट गुण। अगर आप इसका रोजाना इस्तेमाल करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी डायबिटीज कंट्रोल रहना शुरू हो गई है। लेकिन डायबिटीज अगर बॉयज को है, जेंट्स को है तो वो उसका रोज इस्तेमाल करें। अगर गर्ल्स को है तो उनके पीरियड्स को लेकर उनकी बॉडी में गर्मी हो सकती है, तो वो हफ्ते में दो से तीन बार इस्तेमाल करें जिनको डायबिटीज है, अदरवाइज वो अवॉइड करें डेली लेना। अब जान लेते हैं कि डायबिटीज के लिए लौंग का इस्तेमाल करना कैसे है। इसके लिए आपको एक गिलास गर्म पानी में चार से पांच लौंग डालनी है। पंद्रह मिनट के लिए उसको पानी में रहने देना है और पंद्रह मिनट बाद पानी से लौंग निकाल दें और पानी को धीरे धीरे सिप सिप करके पिए। ये प्रक्रिया आपने रोज सुबह दोहरानी है। हर हफ्ते आप खुद देखेंगे कि जब भी आप डायबिटीज टेस्ट करवाने जाएंगे तो आपको खुद ब खुद आपकी डायबिटीज रेशो में डिफरेंस नजर आएगा और धीरे धीरे आपकी डायबिटीज जड़ से खत्म हो जाएगी। अगर आपके मसूड़ों में दर्द और सूजन रहती है या आपके दांतों में से खून निकलता है तो लौंग उसके लिए बहुत ही बढ़िया सोल्यूशन है। लौंग में होता है यूजेनिया नामक तत्व जो एक कारगर इन्फ्लेमेटरी एजेंट बनता है। गले और मसूड़ों में होने वाले सूजन को इसके जरिए ठीक किया जा सकता है। लौंग का एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण एक प्रकार का फंगस से लड़ने में मदद करता है। अगर आपको भी सूजन है या दांतों में दर्द की तकलीफ है तो अब इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे वो जान लीजिए। आपने लौंग के तेल की कुछ बूंदों को अपनी जहां भी दर्द है वहां पर लगाना है और एक दो मिनट तक आपको हल्की मसाज करनी है। ऐसा करने से आप नोटिस करेंगे कि आपके दांत का दर्द और मसूड़े की सूजन खत्म हो गई है। अगर आपके गले में कोई संक्रमण है या सूजन है, उसको कम करने के लिए आपने एक ग्लास गर्म पानी में छोटे चम्मच लौंग के चूर्ण को मिलाकर गरारे करने हैं। आप देखेंगे कि आपका गला, आपकी इसकी सूजन बिल्कुल ठीक हो चुकी है। आप चाहे तो ब्लैक टी में भी एक लौंग डालकर इसका सेवन कर सकते हैं। अगर आपको भी पेट फूलने की समस्या, एसिडिटी की, खट्टे डकारों की, छाती में जलन की या कब्ज जैसी समस्याएं हैं तो आपको लौंग का इस्तेमाल आज से ही करना चाहिए, क्योंकि लौंग पेट की अल्सर को कम करता है और उसमें मौजूद फाइबर आपके पाचन तंत्र को दुरुस्त बनाते हैं। अब इसमें इस्तेमाल कैसे करना है वो जान लीजिए। आप लौंग की चाय बना सकते हैं, जिसके लिए आपको एक कप पानी में एक दो लौंग तोड़कर डाल दें। पाँच छह मिनट तक अच्छे तरीके से उसको उबाल लें। अब चाहे तो उसके स्वाद के लिए चुटकी भर नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सुबह और रात सेवन करें। आप चाहे तो दो तीन लौंग को सीधे चबा कर भी खा सकते हैं या उनको आग में भून कर भी खा सकते हैं। इससे आप देखेंगे कि आपकी पाचन शक्ति बहुत दुरुस्त हो गई है। आपको जो पहले पाचन से रिलेटेड जो भी समस्याएं थी वो बिल्कुल दूर होती जा रही है। अगर आप अपनी बॉडी में रक्त संचार को बढ़ाना चाहते हैं और उसमें से विषैले पदार्थ को बाहर निकालना चाहते हैं तो आप लौंग का इस्तेमाल जरूर करें, क्योंकि लौंग हमारे ब्लड में से विषैले पदार्थों को बाहर निकालता है और हमारे ब्लड को प्योरीफाई करता है। आप इसके लिए लौंग के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। शरीर में इसकी मालिश करने से हमारा रक्त प्रवाह बहुत अच्छा बढ़ता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके शरीर में ब्लड फ्लो बहुत बेहतर रहे और आपके ब्लड से सारी अशुद्धियां बाहर आ जाएं तो आप इसमें लौंग का इस्तेमाल करें। आप सुबह उठकर एक लौंग पानी में डालकर उबाल कर उसको सिप सिप करके पी सकते हैं। लौंग निकाल दीजिए और वो वाला पानी पी लीजिए। और जहां भी आपके शरीर में दर्द है या मांसपेशियों में सूजन है वहां पे आप लौंग के तेल से मसाज करें। अगर आपको बहुत ज्यादा सिर दर्द रहता है ठंड से या वैसे भी, तो लौंग में होते हैं एंटीऑक्सीडेंट, एंटी फंगल और एंटी वायरल गुण जो सिर दर्द की समस्या को खत्म करते हैं। इसके लिए आपको चार पांच लौंग को पीस कर साफ रुमाल में रखें और सूंघते रहें। थोड़ी थोड़ी देर में जैसे आप सूंघते रहेंगे आपका सिर दर्द ऐसे गायब होगा जैसे कभी था ही नहीं। तनाव, अगर आपको बहुत ज्यादा स्ट्रेस रहता है तो आप लौंग का इस्तेमाल करें। ये आपके स्ट्रेस को बहुत अच्छे से रिमूव करेगा। इसके लिए आपके लौंग के तेल की कुछ बूंदों से माथे पर अच्छे तरीके से मसाज करें। लौंग की सुगंध धीरे धीरे आपके मस्तिष्क को शांत करेगी और आपको तनाव से मुक्ति दिलाएगी। अगर आपको अस्थमा या दमा एक जानलेवा बीमारी है तो आपको अपनी श्वास नली को ठीक रखना बेहद जरूरी है, जिससे कि आप अच्छे से सांस ले सकें। और अगर आपको अस्थमा लगातार समय तक रहता है तो आपको सर्दी जुकाम और साइनस जैसी प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो ऐसे में लौंग आपके लिए बहुत ही बढ़िया है क्योंकि इसमें होता है एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण जो आपके अस्थमा के संक्रमणों को दूर करता है। तीस एम एल पानी में छह लौंग को अच्छी तरीके से उबालना है, फिर इसे छान कर एक चम्मच पानी मिलाकर आधे चम्मच शहद के साथ लेना है। आप इसको दिन में दो तीन बार रिपीट कर सकते हैं। इससे आप देखेंगे कि आपकी अस्थमा की समस्या बिल्कुल खत्म हो गई है। अगर आपको है मुहासों की समस्या और आप अपने चेहरे की खूबसूरती को बढ़ाना चाहते हैं तो लौंग से बेहतर कोई और चीज हो ही नहीं सकती। इसके लिए आपने आधा चम्मच लौंग का तेल और आधा चम्मच तुलसी के तेल को आपस में मिलाकर उसमें एक चम्मच एलोवेरा जेल ऐड करना है। इन तीनों को अच्छे से मिक्स करना है और अपने फेस पे जहां भी पिंपल है, पूरे फेस में नहीं, दो से तीन मिनट के लगाना है और हटा देना है। लेकिन एक बात का ध्यान रखें, लौंग का तेल डायरेक्टली अपनी स्किन पे मत लगाएं क्योंकि इससे आपकी स्किन बर्न भी हो सकती है। तो जैसे आपको तरीका बताया गया है सेम उसी तरीके से आप इसको लगा सकते हैं। तो आपने देखा कि आपको कितने ज्यादा फायदे हैं इसके। तो आज से ही इसका सेवन शुरू करें और अपनी जिंदगी को बेहतर बनाएं और निरोग जीवन जिएं। हमेशा ईशा आपकी सेहत का ख्याल यूं ही रखती रहेगी। आप ईशा को बहुत ज्यादा प्यार देते रहिएगा, कमेंट के द्वारा, लाइक और शेयर के द्वारा। जाते जाते बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा और ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करिएगा ताकि आपको मेरी सारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। मैं हमेशा आपका ऐसे ही ध्यान रखूंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good luck.